नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे Titan इंडस्ट्रीज के बारे में। आज इसका रिजल्ट आया हुआ है और हम देखेंगे क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा, Titan ने कैसा परफॉर्म किया। इसी के साथ देखेंगे आने वाले दिनों में आपको इस काउंटर में क्या करना है। आपके पास शॉर्ट टर्म होल्डिंग पड़ी हुई है तो क्या करना है, आपके पास लॉन्ग टर्म होल्डिंग पड़ी हुई है तो क्या करना है, और आने वाले दिनों में रिजल्ट का इफेक्ट इस काउंटर में क्या रहेगा। और उसके साथ हम ये भी बताएंगे अगर आपको नए फ्रेश पोजीशंस बनाने हैं, नए बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनानी है तो आपको कौन से पोजीशंस में बाय इनिशिएट करना है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन तो हम आपको बताएंगे शॉर्ट टर्म में आपको क्या करना है, लॉन्ग टर्म में क्या करना है, आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है तो उसका क्या करना है। इसी के साथ चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए आज जो Titan का रिजल्ट आया हुआ है क्वार्टर वन का, उसका नतीजे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इनका जो टोटल रेवेन्यू है ऑपरेशन से, उसको अगर आप नोट करो, पिछले साल के सेम क्वार्टर में था 4995 करोड़ रुपीस। ये सारे नंबर्स देखिए करोड़ में है, और इस साल ये बन गया 1901 करोड़ रुपीस। तो इसमें अगर आप देखोगे, इसमें कम से कम आपको 74% की गिरावट देखने को मिली है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर उसमें आप देखोगे sales from product and service, इसमें अच्छी खासी गिरावट, जो पिछले साल था 4885, इस साल बन गया 1251। दूसरी बात मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, अदर ऑपरेटिंग रेवेन्यू में देखिए ये रेफर नोट 9, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक नंबर देखिए, पिछले साल था ये 54 करोड़ रुपीस, इस साल बन गया 611 करोड़ रुपीस। तो इसमें देखिए जबरदस्त इंक्रीज है, और ये इंक्रीज क्यों है वो हम आपको बताएंगे। तो Titan ने क्या क्या किया, जो लॉस को मिनिमाइज करने के लिए इसका जो बुलियन का होल्डिंग था वो बुलियन के होल्डिंग को इसने बेच दिया, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारे स्टोर्स बंद हो गए थे और बुलियन का जो होल्डिंग बेचा उसी से इनको 611 करोड़ का रेवेन्यू निकल के आया। तो उसी के चलते ये नंबर आप 611 देख रहे हो, लेकिन ये टेम्परेरी बेसिस है और इसको Titan ने लॉस मिनिमाइज करने के लिए ये नंबर वहां पे लाया है। चलिए चलते हैं इसी के साथ प्रॉफिट लॉस का एक बार देख लेते हैं, प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ। देखिए profit loss for the period यहाँ पे हाईलाइट किया गया है।
तो देखिए पिछले साल के सेम क्वार्टर में इनका प्रॉफिट था 371 करोड़, लेकिन इस साल देखिए इनका प्रॉफिट में जबरदस्त गिरावट, प्रॉफिट बना ही नहीं लेकिन इनका लॉस बना और लॉस हुआ 270 करोड़ रुपीस। तो देखिए पूरा का पूरा लॉस ये अपने क्वार्टर वन में दिखा रहे हैं, लॉस बना इनका 270 करोड़ रुपीस, क्योंकि बहुत सारे स्टोर्स इनके बंद पड़े हुए थे कोविड नाइन्टीन के चलते। चलिए इसी के साथ मैं कुछ एडिशनल बातें भी हाईलाइट करना चाहूंगा। कंपनी का क्या कहना है क्वार्टर वन के परफॉर्मेंस के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेवेन्यू जिसने कंपनी जो कलेक्ट करी हुई थी, रेवेन्यू डिक्लाइंड बाय, यहाँ पे देखिए क्लियर लिखा गया 74% in the quarter due to complete loss of sales in April. देखिए अप्रैल के महीने में इनके सारे स्टोर्स बंद पड़ गए, पूरा का पूरा मार्केट बंद हो गया, तो इसी के चलते इनको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली रेवेन्यू फ्रॉम सेल्स में, और ये 74% करंट क्वार्टर में रहा और complete loss of sales in April, ठीक है। और जो number of stores, limited number of stores इनके ओपन हुए मई और जून में, और वो धीरे-धीरे अभी ग्रेजुअली इनका सारे स्टोर्स ओपन हो रहे हैं और सारे स्टोर्स में कस्टमर्स वापस आ रहे हैं। दूसरी बात हाईलाइट करना चाहूंगा जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, कंपनी ने 601 करोड़ का, 601 करोड़ का बुलियन जो है उसको सेल किया है अपना इन्वेंटरी लेवल्स रिड्यूस करने के लिए और बोरोइंग रिड्यूस करने के लिए, जो कि ऑपरेटिंग इनकम के अंदर नोटेड है, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। रेवेन्यू ग्रोथ देखिए मई और जून में इनका रेवेन्यू ग्रोथ बहुत ही कम रहा, मई में बस 15% रहा, जबकि जून में ये 63% ऑफ द टोटल रेवेन्यू रहा for the corresponding month of the previous year. तो देखिए धीरे-धीरे इनका क्या हो रहा है ना, पिकअप हो रहा है, रेवेन्यू ग्रोथ में धीरे-धीरे पिकअप हो रहा है, धीरे-धीरे जैसे ही मार्केट खुल रहे हैं पिकअप हो रहा है। तो देखिए कंपनी क्या बोल रही है, कंपनी बोल रही है कि अनप्रेसिडेंटेड लॉस सिचुएशन इनको देखने को मिला despite significant progress being made on its war on waste programme with focus on all cost. जो ये पूरा का पूरा कोशिश किए लॉस को मिनिमाइज करने के लिए, लेकिन वैसा नहीं हुआ और इनको अनप्रेसिडेंटेड लॉस का सामना करना पड़ा। नंबर ऑफ स्टोर्स जो ओपन हो रहे हैं वो देखिए थर्टीथ ऑफ जून तक यहाँ पे 83% इनके स्टोर वापस ओपन हो चुके हैं और अभी तक अगस्त 8 तक अगर आप देखोगे 97% स्टोर वापस ओपन हो चुके हैं। लेकिन ये बोल रहे हैं कि सारे के सारे हर दिन काम नहीं करते हैं, क्योंकि डिफरेंट स्टेट्स में और डिफरेंट लोकेलिटीज में इनका लोकल लॉकडाउन का रेस्ट्रिक्शन चलता रहा है और इसी के चलते सारे के सारे स्टोर अपने 100% कैपेसिटी के साथ ऑपरेट नहीं कर रहे हैं।
बात हाईलाइट करना चाहूँगा, कंपनी ने जो 601 करोड़ का बुलियन जो सेल किया है वो कंपनी को हेल्प किया net positive cash return, cash net positive cash में आने के लिए पिछले क्वार्टर में भले ही इनका रेवेन्यू कम हो, लेकिन वो सेल से इनको कंपनी ने अपना पॉजिटिव कैश रिटर्न वैल्यू में आने की कोशिश करी हुई है। देखिए इन्होंने क्या किया, लॉस को मिनिमाइज करने के लिए एडवर्टाइजिंग पे इसके जितने भी एक्सपेंसेस थे एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस ने कंपनी ने रिड्यूस करा हुआ है, सो कि ताकि इनका लॉस मिनिमाइज हो। आज सिचुएशन इम्प्रूव्स, जैसे सिचुएशन में थोड़ी सी अच्छा ही देखने को मिलेगी तो इनका एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू भी उसी के साथ स्केल अप होगा। दूसरी बात और आखिर बात कंपनी ने हाईलाइट करा हुआ है कि कंपनी एक्सपेक्ट करती है रिकवरी रेट इंप्रूव होने, होने में आने वाले क्वार्टर में, और जैसे ही क्वार्टर बाय क्वार्टर कोविड का सिचुएशन इंप्रूव होता रहेगा तो इनका रिकवरी रेट भी रेवेन्यू में इंक्रीज होता रहेगा। और ये सोच रहे हैं कि कम से कम फोर्थ क्वार्टर तक, 2021 के फोर्थ क्वार्टर तक एटलीस्ट ये प्री कोविड लेवल्स पे अपना सेल्स का ग्रोथ ला सकते हैं। यहाँ पे मैं आपके सामने टोटल इनकम हाईलाइट करना चाहूँगा। सेगमेंट वाइज देखिए, ज्वेलरी सेगमेंट में इनका अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। क्वार्टर वन ट्वेंटी ट्वेंटी में था 4047 करोड़ और इस साल बन गया 1182 करोड़, जो कि माइनस सेवेंटी वन परसेंट का चेंज है। वॉचेस सेगमेंट में देखिए सिमिलर तरीके से 715 करोड़ से बन गया 75 करोड़, माइनस नाइन्टी परसेंट की गिरावट। आईवेयर सेक्शन में भी देखिए 149 करोड़ से बन गया 30 करोड़, माइनस एट्टी परसेंट की गिरावट। अदर कॉर्पोरेट सेगमेंट में भी अगर आप देखोगे 85 से 13 मतलब माइनस एट्टी फोर परसेंट की गिरावट। स्टैंडअलोन विदाउट बुलियन सेल, अगर ये अपना 601 करोड़ का बुलियन अगर नहीं बेचते तो स्टैंडअलोन प्रॉफिट में टोटल इनकम में देखिए कितनी गिरावट है। बिना बुलियन सेल के इनका टोटल इनकम आया 1300 करोड़ और स्टैंडअलोन टोटल इनकम पिछले साल के सेम क्वार्टर में आता 4996 करोड़, जिसमें माइनस सेवेंटी फोर परसेंट की गिरावट। लेकिन अगर आप बुलियन सेल को इंक्लूड करोगे तो स्टैंडअलोन सेल इनका बन गया 1901 करोड़ और उसमें आपको ओवरऑल चेंजेस देखने को मिलेंगे माइनस सिक्सटी टू करोड़। तो इसी के साथ चलते हैं और देखते हैं इस काउंटर के ऊपर एनालिस्ट का क्या कहना है। तो देखिए यहाँ पे मैं इकोनॉमिक टाइम्स के वेबसाइट पे आपको लेके आया हूँ। इकोनॉमिक टाइम्स का जो एनालिस्ट का पोल हुआ था वहाँ पे इसने क्लियरली इकोनॉमिक टाइम्स बोली थी कि ये एक्सपेक्ट कर रही है कि लॉस होगा कम से कम इनका 127 करोड़ का। लेकिन अभी देखिए एनालिस्ट सोच रहे थे 127 करोड़ का लॉस होगा, लेकिन अगर आप देखोगे कंपनी का रिजल्ट शीट इनको लॉस हुआ 270 करोड़ का लॉस हुआ। तो एनालिस्ट का जो रेट प्रोजेक्टेड लॉस था उनमें से कम से कम दो गुना दो गुना लॉस ज़्यादा इनको हुआ। तो इसका इफ़ेक्ट शायद आने वाले दिनों में स्टॉक के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो चलिए चलते हैं वापस अपने चार्ट पे और देखते हैं आने वाले दिनों में आपको इस काउंटर पे क्या करना है। हम आ चुके हैं Titan के चार्ट के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेंटी फोर्थ मार्च को स्लो बनाया सेवन ट्वेंटी का। उसके बाद देखिए प्राइस में अच्छी खासी बढ़ोतरी और ये चला गया आपका अप्रैल मिड तक चला गया थाउज़ेंड फोर्टी के आसपास चला गया। उसके बाद देखिए प्राइस में फिर से करेक्शन देखने को मिला और ये आपका गिर के चला गया मई के मिड तक चला गया, फिर से 800 के लेवल तक चला गया। उसके बाद देखिए फिर से प्राइस में अच्छी खासी बढ़ोतरी और ये चला गया आपका एट जून तक थाउज़ेंड फिफ्टी के आसपास। उसके बाद देखिए ये वाली जो लाइन है, देखिए जून के महीने से इसने जुलाई के एंड तक, ठीक है, जुलाई के एंड तक यहाँ पे एक रेंज सा बनाए रखा और ये ट्रेंड करता रहा आपका 990 से लेके 960 के आसपास इसने रेंज बना और इसी रेंज के अंदर ये स्टॉक ट्रेड करता रहा। उसके बाद देखिए स्टॉक ने फिर से ब्रेकआउट लिया 960 990 के रेंज से और चला गया आपका 1040, यहाँ पे चला गया 1040 के बाद फिर से थोड़ी सी प्राइस पे करेक्शन और अभी ये सेवेंथ अगस्त को हाई दिया 1131 के आसपास। उसके बाद देखिए प्राइस पे थोड़ी सी करेक्शन देखने को मिल रही है, लेकिन आज ये स्टॉक पॉजिटिव बना और आज देखिए ये स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है plus one point one percent के साथ ट्वेल्व बारह रुपये पंद्रह पैसे के साथ ऊपर इसने क्लोजिंग दी है eleven hundred and zero three के आसपास। तो देखिए ये Titan का ओवरऑल परफॉर्मेंस रहा। तो चलिए जानते हैं आने वाले दिनों में आपको क्या करना है। आपके पास अगर शॉर्ट टर्म में होल्डिंग पड़ी हुई है, लॉन्ग सॉरी आपके पास अगर लॉन्ग टर्म में होल्डिंग पड़ी हुई है तो आप होल्डिंग को होल्ड करके रख सकते हो। बहुत ही अच्छी कंपनी है, बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बोल रहा हूँ मैं लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आपके पास होल्डिंग पड़ी हुई है तो आप इसको होल्ड करके रख सकते हो, बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छी कंपनी है, आने वाले दिनों में और भी मुनाफा देगी। ये देखिए जो लॉस हुआ है शॉर्ट टर्म ब्लिप है, बहुत सारे हमें पहले से पता था क्योंकि बहुत सारे स्टोर्स बंद हो, हो गए हैं और उसका नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, इसीलिए कंपनी को लॉस हुआ है जो कि हम पहले से जानते थे। लेकिन अगर आपके पास शॉर्ट टर्म में होल्डिंग पड़ी हुई है, शॉर्ट टर्म होल्डिंग में क्या करना है तो चलिए वो भी हम आपको बता देते हैं। अगर आपको नए पोजीशंस बनाने हैं तो मैं बताऊँगा आप यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस करेक्शन का वेट कर सकते हो। तो देखिए Titan एक पैटर्न में ट्रेड करता है, तो चलिए मैं अगर आपको वो पैटर्न क्लियरली दिखा दूँ यहाँ पे हाईलाइट करके, मैं चार्ट को बड़ा कर रहा हूँ। देखिए आप यहाँ पे क्लियरली देख देख सकते हो, पहले स्टॉक का प्राइस ऊपर गया, फिर यहाँ पे कुछ करेक्शन देखने को मिले, फिर ऊपर गया, फिर कुछ करेक्शन देखने को मिले, फिर ऊपर गया, फिर कुछ करेक्शन देखने को मिले। एक ट्रायंगुलर पैटर्न में यहाँ पे चार्ट कर रहा है। फिर से देखिए अभी हाई पे है, यहाँ पे फिर से करेक्शन देखने को मिल सकता है।
और जैसे ही स्टॉक का प्राइस नीचे आता है तो आप डिप पे बाय कर सकते हो। बहुत ही अच्छी कंपनी है शॉर्ट टर्म बेसिस पे। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो डिप पे बाय कर सकते हो और आपका इमीडिएट टारगेट रहेगा फिर से ये जो हाई टच किया हुआ है। तो वही आप कीजिए, एवरी डिप पे बाय कीजिए। यहाँ पे अगर मैं एक्सपोनेंशियल एवरेज आपको दिखा दूं, फाइव डे का बन के आ रहा है thousand ninety four, five day का बन के आ रहा है थाउजेंड नाइन्टी फोर। अगर आप देखोगे फिफ्टी डे का बन के आ रहा है थाउजेंड एंड फोर्टीन। पूरा का पूरा स्टॉक बुलिश है। जितने सारे आपके एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो करंट प्राइस के नीचे है, स्टॉक बहुत ही बुलिश है, तो आप शॉर्ट टर्म बेसिस पे इस पे डिप पे बाय इनिशिएट कर सकते हो और इमीडिएटली फाइव परसेंट प्रॉफिट के साथ आप काउंटर से निकल सकते हो। अगर अगर आप ज़्यादा इसको होल्ड करके रखना चाहते हो शॉर्ट टर्म बेसिस पे, तीन से छः महीने के अगर आपका रेंज है तो वो भी मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखा दूँ। अगर आपका रेंज थ्री टू सिक्स मंथ्स का है तो आप इस स्टॉक को बाय करके रख सकते हो और इसका इमीडिएट टारगेट चेंज हो जाएगा और टारगेट आपका आ चुका है ट्वेल्व हंड्रेड एंड फिफ्टी के आसपास इसका टारगेट रहेगा। तो इसी के साथ हम ये वीडियो समाप्त करना चाहते हैं, लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले हम फिर से आपको याद दिला दें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।